मैं जामनगर और द्वारका संसदीय क्षेत्र के सभी नागरिक का आभार प्रकट करना चाहूँगी। उनकी वजह से ही ये जीत संभव हुई है। बहुत विपरीत परिस्थिति में ये पूरा चुनाव लड़ा गया और इस चुनाव में कोई भी, ये चाहे वो सोशल मीडिया हो या मीडिया हो, ये इस प्रकार की जीत प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहे थे। मैं मानती हूँ कि ये अगर जीत संभव हुई है, इस प्रकार की जीत संभव हुई है, इस प्रकार का परिणाम संभव हुआ है, तो केवल नागरिकों की वजह से हुआ है। और उन्होंने जो विश्वास नरेंद्र भाई के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी पे सभी कार्यकर्ता एवं समर्थक पे विश्वास करके किया है, उसी की वजह से आज शायद इस प्रकार का परिणाम है। मैं उन सभी का आपके माध्यम से सहृदय से आभार व्यक्त करूंगी और ये जीत का श्रेय मैं सभी नागरिक, समर्थक एवं पार्टी के कार्यकर्ता को दूंगी।
पूरे दिन में एक
मुझे एक विश्वास था, मैं जानती हूँ हमारे जामनगर संसदीय क्षेत्र के जो नागरिक हैं वो हमेशा से समरसता, सुरक्षा और प्रगति चाहने वाले लोग हैं। तो मुझे एक विश्वास था कि इन सभी के लिए, और आज तक ये पिछले 10 साल तक मुझे लगता है कि सबसे अगर समरसता का प्रतीक कोई क्षेत्र है तो वो हमारा क्षेत्र है। तो मुझे इस बात पे पूरा विश्वास था कि इसी सब कारणों से फिर से हमारी जागरूक जनता भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र भाई पे विश्वास रख के हम सभी को आशीर्वाद रूपी मत अवश्य देंगे। और मुझे लगता है कि कहीं वो मेरा विश्वास भी सार्थक हुआ और आज हम सभी ने ये परिणाम देखे।
खास करके
मोदी जी के नेतृत्व में हमने देखा, हमारे पास सुदर्शन सेतु हो या इतना बड़ा नेशनल हाईवे का इंफ्रास्ट्रक्चर हो, रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर हो, मुझे लगता है कि उसी दिशा में हम आने वाले दिनों में, क्योंकि हमारा ये पूरा सीमावर्ती क्षेत्र है, तो इस सीमावर्ती क्षेत्र में आने वाले दिनों से हमेशा से ये मेरा तीसरा चुनाव है लोकसभा का।
लीड, खास करके लीड
मुझे लगता है हमेशा से द्वारका ने एक दिशा समग्र लोकसभा को दिखाई है और वैसे भी द्वारका ही दिशा दिखाएगा, क्योंकि भगवान द्वारकाधीश स्वयं यहाँ विराजित है। तो इस बार भी मेरी पूरी लोकसभा को द्वारका से बहुत मजबूत लीड के माध्यम से एक बहुत मजबूत दिशा मिली है और उसके माध्यम से मुझे लगता है कि मेरा 14 का रिकॉर्ड हो, 19 का रिकॉर्ड हो जीत का, या 24 का रिकॉर्ड हो, हर बार एक नया कीर्तिमान, नया रिकॉर्ड स्थापित होता है और मुझे लगता है ये पूरी द्वारकाधीश की कृपा है।
मैं जी।